स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हिंदी के कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। स्थावर का विलोम शब्द है, तो स्थावर का विलोम क्या होता है दोस्तों? होता है जंगम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मुख का विलोम शब्द है, मुख का विलोम दो है जो है दोस्तों ये होता है वाचाल। आगे चलते हैं दोस्तों। कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों जो है द्विज का अनेकार्थी जो है ये सिंह नहीं है। बाकी चंद्रमा, पक्षी, दांत ये तीनों जो है ये द्विज के अनेकार्थी शब्द हैं। जीवन का एक अर्थ जिंदगी, तो दूसरा क्या है? तो दूसरा जो है ये पानी है। गलती से आप इसमें जीने का ढंग मत लगा दीजिएगा, एक अर्थ इसका जो है पानी होता है। आगे चलते हैं दोस्तों पांचवें क्वेश्चन पे। पुत्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो इसमें जो है पुत्री का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? इसमें तनय जो है, तनय जो है ये पुत्र का पर्यायवाची है, ये पुत्री का पर्यायवाची नहीं है। आगे चलते हैं दोस्तों छठे क्वेश्चन पे। वृक्ष शब्द का पर्यायवाची है, तो इसमें वृक्ष का पर्यायवाची जो है ये पादप होता है। प्रसून किसका है? ये फूल का पर्यायवाची है। किंकर जो है ये दास का पर्यायवाची है और हेम जो है ये सोना का पर्यायवाची है। आगे चलते हैं दोस्तों सातवें क्वेश्चन पे। इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द है, तो इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है? ये है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, ज्योत्सना। आप इसको ऑप्शन को जो है ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन में बस थोड़े थोड़े ही अंतर है, आप ध्यान से इसको देख लीजिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों आठवें क्वेश्चन पे। इनमें से अशुद्ध वर्तनी का शब्द है, तो अशुद्ध वर्तनी का शब्द है महत्व, ये तो सही लग रहा है। वाल्मीकि ये भी सही है। ज्योत्सना ये भी सही है। दोस्तों देखिए ऑप्शन डी सन्यासी, इसमें देखिए सन्यासी पे यहाँ पे स पे जो है बिंदी होना चाहिए, तब देखिए इसको हम बोलेंगे तो सही रहेगा सन्यासी। तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर कौन सा है, यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर ये डी हो जाएगा, जो कि यही अशुद्ध है। आगे चलते हैं दोस्तों।
महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात थे। तो महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात क्या थे? बताइए दोस्तों जल्दी से। चलिए हम बताते हैं। महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात थे तो ये क्या थे? विग्रह थे। आगे चलते हैं दोस्तों दसवें क्वेश्चन पे। संतुलित व्यवहार जीवन में सफलता की है, क्या है सफलता की? संतुलित व्यवहार जीवन में सफलता की कुंजी है। दोस्तों यहाँ पे क पे जो है बड़ी उ की, इसमें उ की मात्रा होनी चाहिए थी, लेकिन गलती से उ की मात्रा नहीं लग पाया है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, थोड़ा सा आप यहाँ पे देख लीजिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों। हमारे क्षेत्र से तीस चुनाव लड़ रहे हैं। कौन चुनाव लड़ रहे हैं? नेता लड़ रहे हैं, अभ्यर्थी, प्रतिद्वंदी या उम्मीदवार? कौन लड़ रहे हैं? तो हमारे क्षेत्र से तीस उम्मीदवार जो है चुनाव लड़ रहे हैं। आगे आगे चलते हैं दोस्तों बारहवें क्वेश्चन पे। कर्मचारियों को अवकाश की दे दी गई है। क्या दे दी गई है कर्मचारियों को? अधिसूचना दे दी गई है, सूचना दे दी गई है, जानकारी दे दी गई है या विज्ञप्ति दे गई है? तो कर्मचारियों को जो है अवकाश की सूचना दे दी गई है। आगे चलते हैं दोस्तों। दांतों तले उंगली दबाना का अर्थ है, तो इसमें हम देख लेते हैं कि इसका क्या होगा आंसर। बहुत पछताना, चुप रह जाना, हैरान होना, दर्द होना। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन कौन सा होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, हैरान होना। आगे चलते हैं चौदहवें क्वेश्चन पे। बासो उछलना का अर्थ है, बासो उछलना का अर्थ क्या होता है दोस्तों? अहंकार होना, प्रसन्न होना, हैरान होना, पागल होना। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा दोस्तों, बासो उछलना का अर्थ क्या होता है? प्रसन्न होना होता है। आगे चलते हैं दोस्तों पंद्रहवें क्वेश्चन पे। गिरा हुआ के लिए एक शब्द है, तो गिरा हुआ के लिए दोस्तों जो है यहाँ पे एक शब्द क्या होता है? ये पतित होता है। आगे चलते हैं दोस्तों।
जो हमेशा रहने वाला हो उसको क्या कहते हैं? जो हमेशा रहने वाला हो उसको कहते हैं शाश्वत। आगे चलते हैं दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन पे। बिडौजा पर्यायवाची शब्द है। बिडौजा जो है ये किसका पर्यायवाची है दोस्तों? आप लोग बताइए, फिर हम बता रहे हैं आंसर। बिडौजा पर्यायवाची शब्द है, ये किसका है दोस्तों? ये है इंद्र का है। आगे चलते हैं दोस्तों अठारहवें क्वेश्चन पे। उत्कर्ष शब्द का विलोम है। उत्कर्ष का विलोम क्या होता है? उत्कर्ष का विलोम होता है अपकर्ष होता है। आगे चलते हैं दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन पे। कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसमें कौन सा वाक्य शुद्ध है? दही खट्टी है, दही खट्टा है, दही खटास है, दही खटाई है। इसमें कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों? आप लोग ज़्यादातर यहाँ पे आंसर लगाएंगे दही खट्टी है, लेकिन नहीं, आपका आंसर ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे होगा दही खट्टा है, क्योंकि दही जो है ये पुल्लिंग है, तो यहाँ पे हमारा आंसर बी सही होगा, दही खट्टा है। आगे चलते हैं दोस्तों बीसवें क्वेश्चन पे, और ये हमारा जो है आखिरी क्वेश्चन है। ईश्वर का कोई नहीं होता है। क्या नहीं होता ईश्वर का? आकार नहीं होता है, निराकार नहीं होता है, सरोकार नहीं होता है, साकार नहीं होता है। क्या नहीं होता है दोस्तों? ईश्वर का कोई आकार नहीं होता है। दोस्तों ये इस बार का 2022-23 का SSC GD पर आधारित ये क्वेश्चन था 20। आप लोग के लिए हम नए नए वीडियो रोज़ अपलोड करते रहेंगे दोस्तों। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करिए। जय हिंद दोस्तों।